सबको जय मसीह की। मैं pastor lalji vishwakarma. आइए आज दिन की नई शुरुआत के लिए सुबह की प्रार्थना हर एक के लिए करते हैं। प्रार्थना शुरू करने से पहले मैं वचन के माध्यम से हर एक से बातचीत करना चाहता हूँ। आइए वचन को देखते हैं। यूहन्ना रचित सुसमाचार अध्याय छह वचन सड़सठ। यूहन्ना रचित सुसमाचार अध्याय छह वचन सड़सठ से आइए देखते हैं। तब यीशु ने उन बारहों से कहा, क्या तुम भी चले जाना चाहते हो? शमौन पतरस ने उसको उत्तर दिया, हे प्रभु, हम किसके पास जाएं? अनंत जीवन की बातें तो तेरे ही पास है, और हमने विश्वास किया और जान गए हैं कि परमेश्वर का पवित्र जन तू ही है। हालेलुया। मेरे प्यारे भाई बहनों, यहाँ पर परमेश्वर का वचन हमें बताता है जिसमें यीशु मसीह जब अपने चेलों से बात कर रहे थे, उन्हें अनंत जीवन के विषय की बातें बता रहे थे और वो बातें बड़ी खराई की बातें थी। इतने में उस खराई की बातों को सुनकर जितने हजारों की भीड़ वहां पर लगी हुई थी, खराई की बातें सुनकर भीड़ के लोग बारी बारी करके पीछे से वो गायब होना चालू हो गए, वापस जाना चालू कर दिया। वहां पर सिर्फ यीशु मसीह के बारह चेले बचे। जब यीशु मसीह ने देखा सब के सब चले गए, सिर्फ बारह चेले बचे, तब यीशु मसीह उन बारहों से कहता है, क्या तुम भी चले जाना चाहते हो? तो उन बारहों में से जिसका नाम पतरस था, प्रभु का चेला जिसका नाम पतरस था, वह प्रभु के सामने वो झुककर गिरकर दंडवत करके वह कहता है, हे प्रभु, हम किसके पास जाएं? शमौन पतरस ने कहा, हे प्रभु, हम किसके पास जाएं? अरे अनंत जीवन की सारी बातें तेरे पास है। यीशु मसीह से पतरस ने कहा, हे प्रभु, हम किसके पास जाएं? क्योंकि अनंत जीवन की सारी बातें तो तेरे ही पास है। हम जानते हैं कि अनंत जीवन की के जो शब्द है, जो ज्ञान है, जो मार्ग है, वो किसी और के पास नहीं, कोई नहीं दे सकता, सिर्फ तू ही दे सकता है। इसलिए प्रभु, हम तुझे छोड़कर कहां जाएं, किसके पास जाएं? क्योंकि संसार में आकाश के नीचे, पृथ्वी के ऊपर, मनुष्यों के बीच में सिर्फ एक ही नाम है, वो तेरा यीशु का नाम है।
सिर्फ इस नाम से उद्धार मिल सकता है। सिर्फ यीशु का नाम है मेरे प्रियो जिसके द्वारा उद्धार प्राप्त हो सकता है। इसीलिए यीशु मसीह से पतरस कहता है, हे प्रभु हम किसके पास जाएं, क्योंकि अनंत जीवन वाली सारी बातें तेरे खजाने में है, तेरे पास है, हम तुझसे प्राप्त करते हैं, तेरे सिवा हमें कोई नहीं दे सकता। कहता है कि हे प्रभु हमने तो विश्वास किया है और जान भी गए हैं, हमने तो तेरे ऊपर विश्वास कर लिया है और तेरे विषय में जान भी लिए हैं कि परमेश्वर का पवित्र जन तू है। पतरस ने कहा, हे प्रभु हमने तो तेरे ऊपर विश्वास कर लिया है और तेरे विषय में जान लिया है कि परमेश्वर का पुत्र केवल है तो वह तू है, तेरे सिवा परमेश्वर का कोई इकलौता पुत्र नहीं है। इसलिए हम तुझे छोड़कर कहां जाएं, किसके पास जाएं? क्योंकि यहां पर तो इस संसार के अंदर अनंत जीवन की बातें तो तू ही दे सकता है, तू ही हमें मार्ग दे सकता है, तू ही हमें वह जीवन की सच्चाई बता सकता है, उस सच्चे परमेश्वर के विषय में बताता है और तू ही हमें जीवन को दे सकता है। इसलिए हे प्रभु मैं तुझे छोड़कर कहाँ जाऊं, क्योंकि मार्ग तेरे पास है, सत्य तेरे पास है, जीवन तेरे पास है, स्वर्ग का सारा अधिकार तेरे पास है, हम तुझे छोड़कर कहाँ जाएं? क्योंकि ये सारी चीजें हमें चाहिए, हमें इन तीनों चीजों को चाहिए, हमें मार्ग भी चाहिए, सत्य भी चाहिए, जीवन भी चाहिए। तो ये तीनों चीजें तो चीजें तो हे प्रभु ये सिर्फ तेरे पास है, तुझसे मिल सकती है, तेरे सिवा हमें कोई नहीं दे सकता। इसलिए प्रभु हम तुझे छोड़कर कहाँ जाएं? इसलिए हे हे प्रभु हमने तो तेरे ऊपर विश्वास कर लिया है, तेरे विषय में जान लिया है कि अनंत जीव अनंत जीवन सिर्फ जो सिर्फ तुझसे मिलेगा और तू ही है जो परमेश्वर का पुत्र है, क्योंकि सारा अधिकार तुझे दिया गया। इसलिए प्रभु हम तुझे छोड़कर कहाँ जाएं? मेरे प्रियो, ठीक उसी प्रकार आप भी यीशु मसीह को यीशु मसीह को पूरी तरह से जान लो और यीशु मसीह के ऊपर विश्वास कर लो और ये बात जान लो कि यीशु के अलावा कोई नहीं है जो अनंत जीवन दे सकता है, क्योंकि अनंत जीवन की सारी बातें यीशु के पास है। इसलिए आप भी यीशु के पास आइए, यीशु के करीब आइए, उसके शरण में आइए, यीशु को अपनाइए, उसके वचन को अपनाइए। जरूर है कि यीशु मसीह आपको मार्ग देगा, यीशु मसीह आपको सत्य देगा, यीशु मसीह आपको जीवन देगा। आमीन, हालेलुया। इसलिए आइए आंखों को बंद करिए, पूरे विश्वास से भर जाइए। हम सभी के लिए प्रार्थना करने जा रहे हैं। जरूर है कि इस प्रार्थना के द्वारा प्रभु आपको आशीष दे।
धन्यवाद करता हूं मेरे प्रभु परमेश्वर, सृष्टि के मालिक, धरती पे अन्न उपजाने वाले पिता, मैं तेरा धन्यवाद करता हूं। जगत के पालनहार परमेश्वर, मैं तेरा धन्यवाद करता। हे प्रभु, आपसे विनती प्रार्थना करते जितने लोग इस ऑनलाइन में बने पिता, हम प्रार्थना करते कि परमेश्वर स्वर्ग से अपने लंबे हाथों को बढ़ाकर हर एक के शरीर को स्पर्श कर प्रभु, ताकि आज के सुबह की प्रार्थना के द्वारा इनके जीवन का उद्धार, इनके जीवन का कल्याण होने पाए। हे मेरे महान परमेश्वर, हम प्रार्थना करते जितने लोग अपने जीवन में निराश हैं, उदास हैं प्रभु, मैं प्रार्थना करता हूं उनके जीवन की सारी निराशा, सारी उदासी समाप्त हो जाए। इनके शरीर, इनके घर, इनके परिवार पे कोई तंत्र मंत्र जादू टोना, कोई भी कारीगरी के बंधन हो, सारे बंधन टूट जाए। कोई दुष्ट आत्मा, शैतानी आत्मा, मरी हुई आत्मा, पूज्यमान शक्तियों का प्रभाव प्रकोप बिल्कुल नष्ट होने पाए। हे परमेश्वर, इनके जीवन में श्राप हो तो मिट जाए प्रभु, कोई बंधन हो तो बंधन टूटने पाए। पिता, हम प्रार्थना करते पिता इनके जीवन की सारी निराशाएं दूर हो जाए। हे प्रभु, मैं प्रार्थना करता हूं इनके जीवन में कोई रुके हुए अधूरे काम है, आज यीशु के नाम से पूरा हो जाए। प्रभु, आज की सुबह की प्रार्थना के द्वारा इनके जीवन में बड़े बड़े अद्भुत काम होने पाए। आज की प्रार्थना के द्वारा इनका जीवन अलौकिक चमत्कार से भर जाए। आज की प्रार्थना के द्वारा इनके जीवन में सब कुछ नया नया होना चालू हो जाए। हाँ मेरे महान परमेश्वर, मैं प्रार्थना करता हूं कि इस प्रार्थना को सुनने वालों में जितने बीमार व्यक्ति आज यीशु तेरे स्पर्श के द्वारा उन्हें चंगाई मिलने पाए, यीशु मसीह का स्पर्श होने पाए। हो री गाला बा संदले रे बा सखला उंदोलु रे बा सखला, हो रबा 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 सेंदे रे बा सखला उंदोलु, ओ शिखा रा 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 रा। महान परमेश्वर, अपने भारी सामर्थ्य हर एक के जीवन में आने दे, ताकि जितने बीमार चंगे हो जाए, जिनके मस्तक में बीमारी निकल जाए, आंखों के अंदर बीमारी निकल जाए, कान में बीमारी निकल जाए, मुंह में बीमारी हो निकल जाए, गले में बीमारी हो निकल जाए, सीने की बीमारियां निकल जाए, पेट की बीमारियां निकल जाए, कमर और रीढ़ की हड्डियों की बीमारी हो तो निकल जाए, जिसके घुटने में तकलीफ हो निकल जाए, जोड़ों में तकलीफ हो निकल जाए, हे परमेश्वर ब्लड प्रेशर शुगर की बीमारी निकल जाए, दमा, एच I V, T B, cancer जो भी है नष्ट हो जाए, कितनी भी पुरानी जख्म सूख जाए, जिसके शरीर में ब्लड नहीं बनता बनने जिसका बनने लगे, जिसका जिसके शरीर में ब्लड नहीं बनता बनने लगे, जिसका लीवर खराब हो चंगा हो जाए, किडनी खराब हो तो चंगा हो जाए। हे परमेश्वर, मैं प्रार्थना करता हूं कि इनके शरीर के अंदर से अपेंडिक्स की बीमारी, हार्निया की बीमारी निकल जाए, फाइलेरिया नष्ट हो, थायराइड की बीमारी निकल जाए। हे परमेश्वर, गैस की बीमारी तो गैस की बीमारी निकल जाए, सूजन हो तो नष्ट हो जाए, जिसका हाथ नहीं उठता उठने लगे, पैर नहीं चलता चलने लगे, लकवे का बीमार चंगा होने पाए। हे परमेश्वर, ट्यूमर की बीमारी निकल जाए प्रभु यीशु के नाम से, बवासीर की बीमारी निकल जाए, पथरी हो तो नष्ट हो जाए, जुकाम खांसी बुखार निकल जाए, टाइफाइड मलेरिया उल्टी दस्त की बीमारी, पेचिस पड़ना बंद हो, किसी भी प्रकार के चर्म रोग निकल जाए, खाज खुजलियां नष्ट हो, किसी किसी भी प्रकार के दाग धब्बे निकल जाए, सफेद सफेद दाग नष्ट हो जाए।
पीलिया सिरोफिलिया की बीमारी, लहू पानी की बीमारी निकल जाए। जितने लोग इस प्रार्थना को सुन रहे हैं, इनमें से जिसके पास संतान नहीं है, परम पिता परमेश्वर उन्हें संतान दें। जिसके गर्भ में बंधन है वो सारे बंधन टूटने पाए, उनका गर्भ फलवंत हो जाए, गर्भ में संतान की उत्पत्ति होने पाए। हे परमेश्वर, जिसके शरीर में दुष्ट आत्माएं हो, मैं डांटता हूं यीशु के नाम से, दुष्ट आत्माएं निकल जाए। हाँ मेरे महान परमेश्वर, प्रार्थना करते हुए ओ प्रभु अपने स्वर्ग का द्वार खोल और अपनी स्वर्गीय आत्मा आत्मा का अभिषेक आने दे, ताकि जितने बुरे व्यसन में हैं और व्यसन से मुक्त हो जाए, जितने बुरे मार्ग पे हैं बुरे मार्ग से फिर जाए। हाँ मेरे महान परमेश्वर, प्रार्थना करते आज इनके जीवन में बड़े बड़े अद्भुत काम हो। हे परमेश्वर, पवित्र आत्मा से हर एक को भर दे, हर कोई पवित्र आत्मा और उसकी सामर्थ्य से भर जाए यीशु के नाम में। होरी गाला बंदुलुरी बासालबा रेबा सेखेरेंदला रांदुलुरु। महान परमेश्वर तेरी महिमा होने पाए। हर एक को छू ले प्रभु। आज प्रभु हर एक के जीवन में अपनी आशीष दे रहा। जितने बीमारी में चंगे हो रहे हैं, जितने चर्म रोग से तकलीफ में है, आज से उनके चर्म रोग गायब हो रहे हैं। फोड़े फुंसी आज से गायब हो रहे हैं। हर प्रकार का दर्द गायब हो रहा है, जुकाम खांसी बुखार गायब हो रहा है। प्रभु की नाम से, यीशु के नाम से पेट की बीमारी जा रही है यीशु के नाम में। वो महान परमेश्वर जितने इस, इस प्रार्थना को सुन रहे आज उनके जीवन में बड़ा चमत्कार होने पाए। हाँ मेरे महान पिता, प्रार्थना करते हैं यीशु राजा तेरे नाम में सबके लिए तेरी आशीष और चंगाई मांगते हैं, आमीन। परमेश्वर को आशीष दे। God bless you. धन्यवाद।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।